क्या बड़ी ख़बर आपके पास उम्मिद्वार हैं तो कई जगे ऐसी हैं जहां पर अभी तक काउंटिंग ही शुरू नहीं हुई हैं जहां पर देरी से शुरू आपके पास क्यार अपने डाल दिये हैं नतीजों से पहले ही तो गरीब एक घंटे से जादा का वक्त हो गया लेकिन अभी भी देवरिया में मत गरना एक घंटे से जादा देर से शुरू हुई है और उसे पहले जहांसी की भी हमने ख़बर दिखाई थी कि इस तरह जहांसी में भी काफी देर बाद यहां पर काउंटिंग शुरू हुई है ऐसे में बड़ा सा वाल उठ रहा हला कि प्रशासिन का दिखारिक तरब से कोई जवाब नहीं नहीं तो अभी किसी उमीदवान ने इस पर एहतराज जता है लेकिन ये बड़ी ख़बर जहांसी की और देवरिया की हम आपको बता रहे कि 8 बजे का वक्त था लेकिन उसके बाद अब जाकर ये काउंटिंग शुरू हो रही है बिल्कुल और जहांसी से ही एहम खबर है पर नतीजे भी देरी से ही आएंगे और सितापूर में MLC चुनाव की मतगर्णा जारी है पर शाहसन पूरी तरह से मुस्तैद है मतगर्णा के दुरान डियम विशाल भारदवाज के साथ पर शाहसने कदिकारी मौजूद है जी मीडिया ने ग्राउंड जिरो से जैसा लिया आपको दिखाना चाहेंगे यहाँ पर सुरच्छा बेउस्ता के पुक्ता इंतजामात हैं चंद घंटो में ही MLC चुनाव का रिजल्ट आ जाएगा सीतापूर में BJP और समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी चुनाव मैदान में है वही एक निर्दली प्रत्यासी भी चु हुआ था अभी चंद घंटों बाद धी सीतापूर के MLC चुनाव का परिणाम आ जाएगा और किसके सहरे पर तास सजेगा या देखने वाली बात होगी राश्कुमार दिक्षित जी मीडिया सीतापूर